fans love हेलो फ्रेंड्स मस्कार आज में आप के लिए सिन्गल कलर का बहुत miraculous बनाई का डिजाइन लेकर आएँ हूँ इस थीजाइन को बनाने के लिए अपने जो फन्दे लेने हैं 11 के गुंधागर्के लेने हैं जैसे गनाई फन्दे लेंगे तो 11 11 के चार सिरी नाइय में बनके तयार होगा हमारा डिजाइन और ये रही उल्टी साइड ऐसे दिखेगा उल्टी साइड से इस डिजाइन को आप लेडिज़् के स्वैटर में जैकेट में बच्चों के स्वैटर में जैन्स स्वैटर में, फुल स्वैटर, हाफ स्वैटर, बेभी फ्रो, घर्ल्स के टो, पूर्ती, इधियार safest किसी भी प्रजेक्ट में डाल सकते हैं, बनकर भूत ही प्यारा आता है, तो आईए बनाते हैं इस डिजाइन को, तो मैं यहीं से बता दूगी आपको चार सिलाई का डिजाइन है, कैसे आपने बनाना है, दिखिए आपने ये फंदे जो हैं, 11 के हिसाब से ले लेने हैं, और ज सीधी साइड से पहला फंदा उतारेंगे बिन बुना, और चार फंदे सीधे बनेंगे, एक, दो, तेन, चार, चार फंदे सीधे बने, चार फंदे सीधे बना लिए, धागा अपनी तर्फ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनेंगे, ऐसे, उल्टा बना लिया, दूसरी साइड लेके जाएंगे उनको और ऐसे लपेटेंगे एक फंदा इस तरह से बन जाएगा ये फंदा एक और ये नेक्ष्ट ये दो का एक करेंगे आगे की साइड से ऐसे जारी डालते हुए दो का एक किया एक फंदा सीधा फिर नेक्ष्ट जो फंदा इसे इस तरह से टर्न कर लेंगे साथ में दूसरा फंदा लेंगे यानिकी दो फंदे लेंगे दो का एक कर लेंगे उनको आगे लाएंगे और इस तरह से गुमाएंगे इस लाई में और एक फंदा उल्टा बनाएंगे ये देखें एज को छोड़ कर दिंधायों के एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नो दस घ्यारा 11 घ्यारा फंदो का डिजाइन बार वार यह रिपीट करेंगे इसमें बुने है चार फंदे सीधे एक उलटा जाले डाली के साइ़ से दो का एक किया एक फंदा सीधा फंदे को टर्न किया और बैक साइड से दो का एक किया जाली डाली और एक फंदा उल्टा गुना बार-बार यहीं रपीट करेंगे फिर से यहां से रपीट पैटर्न होगा धागा पीछे चार फंदे सीधे एक दो तीन चार उन अपनी साइड करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे और ऐसे एक फंदा बनाएंगे आगे की तरफ से दो फंदो को इकठा बनेंगे एक साथ फिर एक फंदा सीधा इस फंदे को टर्न करेंगे और बैक साइड से दो का एक करेंगे अब यहाँ पर इस तरह से एक फंदा बना लेंगे, जो घटा है वो बढ़ जाएगा तो बरावर के बरावर रहेंगे और एक फंदा ये उल्टा बना लेंगे, फिर से पैटरन को और पीट करेंगे इसी को बार बार, चार फंदे फिर से सीधे बुने, ये देखें यहाँ पर चार फंदे सीधे बुने हैं, एक, दो, तीन, चार, उन आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, उन पीछे करेंगे, आगे की साइड से दो फंदो का एक करेंगे, यहाँ पर पहले इस तरह से जाले डालेंगे, तो दो का एक करेंगे, यहाँ पर बढ़ गया है, तो यहाँ गटाएंगे तो बराबर के बराबर रहेंगे जाले डालते हो दो का एक आगे की तरफ से एक फंदा सीधा इस फंदे को टर्न करेंगे बैक साइड से दो का एक करेंगे धागा आगे लाएंगे और ऐसे घुमाएंगे जाले डालेंगे यारिक फंदा बढ़ जाएगा एक इसमें चार फंदे हमारे बुनाई के हैं, यह सीधे रहेंगे, और एज इसे भी सीधा बुनेंगे, सीधी साइड है, दूसरी सिलाई, उल्टी तर्प से पहला फंदा उतारेंगे बिना बुना, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे एक फंदा सीधा बुनेंगे, जो यहां से सीधे बुने हैं, वो यहां से उल्टे रहेंगे, जो उल्टा है एक, वो सीधा रहेंगा, और वाकी की फंदे उल्टे ही रहेंगे, यह जाली बाला भी उल्टा, एक दो, तीन, चार, ये पांच, जाली तक उन्टा, तो दिखें, एज को छोड़के, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, और ये ग्यारा, ग्यारा फंदे हो गए हमारे, एज को छोड़के देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा फंदे ये ही बार बार रपीट करने हैं, इसमें देखें, पहला तो उतारा है, उसके बाद चार फंदे उल्टे हैं, एक सीधा, फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, पांच फंदे उल्टे, एक, जाली से जाले तक, दो, तीन, चार और ये, पांच, एक फंदा ये सीधा, फिर से रपीट करेंगे, ग्यारा फंदो का डिजाइन, 4 फंदे उल्टे, ये पांचवा फंदा सीधा, फिर उल्टे हैं, ये 6, ये 7, ये 8, ये 9, ये 10, आगा पीछे, और ये फंदा सीधा, ये 11, 11 फंदे होगे, 11, 11 का बारवार पीट करेंगे, लास्ट में हमारे 5 फंदे बचेंगे, 4 फंदे हमारे डिजाइन के, 1 फंदा एक्ष्ट्रा, उल्टी तरफ से इसे उल्टा बुनेंगे, लास्ट फंदे को वि, ऐसे, दूसरी सिलाई कम्पलीट हो गई है, तीसरी सिलाई सीधी साइड, पहला फंदा उतारेंगे बिना बुना चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब ध्यान दीजी, पहले हमने जाली डाली थी, फिर दो काई किये था, अब हमने दो काई पहले कर लेने हैं, जाली यहाँ डालनी है, बीच बाला जो फंदा सीधा बनाया है, उसके आसपास दोनों तरफ जाली बनानी है, और यह दो काई करेंगे, यह बैक साइड से दो का एक करेंगे, तो देखें, अब हमने जाली अभी नहीं डालनी है, तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिएगा, यह आगे की साइड से दो क पर द्धा इस तरह से घुमाएंगे जाली बन गी दोगए किया बढ़ाया तो बराबर रहेंगे अब एक फंदा सीधा अ फिर से यहां पर जाली दाल लेंगे अब यह फंदा टर्न करेंगे धोगा एक करेंगे उन अपनी तरफ एक फंदा उल्टा यहां देखें एज को छोड़के एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस क्यारा ग्यारा फंदो का डिजाइन बार बार रिपीट करेंगे इसमें चार फंदे हमने सीधे बुने जाले डाले एक फंदा सीधा फिर जाले डाले फिर दो का एक यह बैक लूप से और फिर एक फंदा उल्टा वार बार रिपीट करेंगे चार फंदे देखें फिर से सीधे रहेंगे एक फंदा उल्टा आगे की साइट से दो का एक करेंगे जाले डालेंगे एक फंदा सीधा फिर से जाले डालेंगे टर्न करेंगे दो का एक बुनेंगे एक फंदा उल्टा फिर से रिपीट करेंगे एक, दो, तीन, चार 4 भंदे हमारे सीधे एक उल्टा आगे की तरफ से दो का एक फिर जाली डालेंगे एक फंदा सीधा जाली डालेंगे टर्न करेंगे फंदे को दो का एक करेंगे बैक साइड से एक फंदा उल्टा यही आपने 11-11 का रिपीट करना है लास्ट में हमारे 5 फंदे बचेंगे, इन्हें सीधा बना लेंगे, तीसरी स्लाई कम्प्लीट हो गई है, जो ती स्लाई उल्टी साइड से, जो फंदा जैसा दिखाई दे रहा है, वैसे बना लेंगे, देखें, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक पांज फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, देखें, एज को छोड़के, ये एक, तो, तीन, चार, पांच, साथ, आट, नो, तस, ग्यारा, ग्यारा फंदो का डिजाइन बार-बार पीट करेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एक फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर, चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर, पांज फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, लाश्ट में पांच फंदे बचेंगे, इन्हें उल्टा बना लेंगे, आपने इनी चार सीलाई को रपीट करना है बार बार, तो आपका डिजैन जो है, इस तरह से बनता जाएगा, जुरूर ट्राई करें, कैसे लगी वीडियो, कमेंट करके जुरूर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेर करें वीडियो को, थैंक यू,